हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप लोग? Welcome back to another brand new episode of aqua world. उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने घरों पे स्वस्थ होंगे। सो गाइस ये वाला जो पर्टिकुलर वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि मैं इस वीडियो में आप लोग से बात करने वाला हूँ कि कैसे आप लोग अपने FISHES की ठंडियों में केयर कर सकते हो। आ, दोनों बताऊंगा, हीटर, हीटर के बिना भी कैसे आप लोग केयर करते हो और हीटर के साथ भी कैसे केयर कर सकते हो, दोनों बताने वाला हूँ। एंड uh, मैं अपडेट देने वाला हूँ आप लोग को कि मैंने कैसे अपने सारे टैंक्स और पॉन्ड्स पे जो आउटडोर में हैं उन पर भी और जो इंडोर में हैं उन पर भी कि मैंने उनकी केयर कैसे करी एंड मैं उनकी केयर कैसे कर रहा हूँ अपनी सारी FISHES की, तो वो पूरा बताने वाला हूँ। इसलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, तो स्टे ट्यून फॉर that. रुको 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 रुको, वीडियो शुरू करने से पहले मुझे आप लोग को एक इन्फॉर्मेशन और देनी थी कि इतने दिनों से जो वीडियोस नहीं आ रहे थे, अप्रॉक्स मुझे लगता है सिक्सटीन सेवेंटीन डेज़ हो चुके लास्ट वीडियो को हमारे अपलोड हुए हुए। तो उसका कारण यह है कि मेरी तबीयत सही नहीं चल रही थी, मुझे मतलब जो मेरी बॉडी में हीमोग्लोबिन बहुत ज़्यादा कम हो गया था, जिस वजह से आ, मेरे बिल्कुल भी हिम्मत नहीं पड़ रही थी बेड से उठने की। मतलब मैं परमानेंट बेड पे ही लेटा रहता था दस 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 पंद्रह दिन से। तो अभी थोड़ी सी तबीयत सही है, तो अब मैं कोशिश करूँगा वीडियोस रेगुलर आ पाएँ। रेगुलर तो अभी भी नहीं आ पाएंगी क्योंकि मेरे एक के बाद एक प्रॉब्लम्स लगी रहती है। अब मेरे पेपर शुरू होने वाले ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर के, तो रेगुलर तो नहीं हो पाएगा, बट मैं कोशिश करूँगा कि एटलीस्ट आपको हफ्ते में मैं दो तीन वीडियोस दे पाऊँ एंड जो अपडेट मैं वीडियोस से नहीं दे पा रहा हूँ वो मैं शॉर्ट वीडियो से दे दूँ। तो बस यही इन्फॉर्मेशन आप लोग को देनी थी। एंड अब चल के हम लोग बात करते हैं अपने एक एक पॉइंट्स पर एंड आप लोग को ले चलता हूँ, दिखाता हूँ। सबसे पहले सबसे पहले आउटडोर पॉइंट्स की बात कर लेते हैं, फिर आके इंडोर में देख जो हम लोग के टैंक्स हैं उन पर बात करेंगे। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं।
सो यार सबसे पहले चल के बात कर लेते हैं हमारे इस वाले पॉन्ड पर, जिसकी हालत अभी तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है। इत्तेफाक से अभी धूप भी आ रही है तो आप लोग को मैं अच्छे से दिखा भी पाऊँगा। तो देखो यार, वैसे इसमें दिखाने के लिए तो कुछ है नहीं, मैंने इसमें देखो आज इसकी क्लीनिंग चल रही थी काफ़ी दिनों के बाद। एंड देखो मैंने एल्गी पूरी इससे क्लीन कर ली एंड इसकी हालत देखो आप लोग, देख लो पूरी ख़राब हो रखी, इतनी रगड़ रगड़ के एल्गी क्लीन करी मैंने चारों तरफ से। एंड अभी भी देखो इसमें बहुत सारी एल्गी लगी हुई है। एंड इसका पानी बहुत ज़्यादा क्लाउडी है क्योंकि जब मैंने एल्गी क्लीन करी तो उससे जो इसमें हम लोग ने सैंड बिछाई थी ये गार्डन वाली सबसे नीचे में, वो पूरी उठ के आ गई ऊपर। तो अभी आप लोग को दिखाई नहीं दे रहा होगा, ये देखो हमारी एंजल्स हल्की हल्की दिखाई दे रही होंगी। और बाकी में वो बीच में देखो डैनियोस घूम रही है हमारी। एंड बाकी में इसका सारा सामान तो इधर उधर फैला हुआ है।
देख सकते हो आप लोग। और ये हमारी सारी इसमें जो डकवीड थी, काफ़ी तगड़ी डकवीड है, देखो क्या फ्रेश डकवीड है एकदम। तो ये भी मैं इस्तेमाल करूँगा। बाकी में देखो मैंने बहुत सारे प्लांट्स निकाल के उधर से फेंके हैं, क्योंकि वो सब सिर्फ सड़ रहे थे इसमें। एंड देखा जाए तो इसमें कोई भी प्लांट ऐसा बचा नहीं है, मतलब सबकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो मुझे इसके लिए नए प्लांट्स लाने पड़ेंगे, तो वो मैं जल्दी लाऊंगा इसमें नए प्लांट्स। एंड उसका रीस्केप भी आएगा वापस से, इसको एक्वास्केप करेंगे हम लोग। बट अभी फ़िलहाल के लिए तो ये ऐसे ही रहने वाला है। तो अभी मैं चल के सबसे पहले मैं इसको आ, पानी भर देता हूँ अच्छे से, एंड ये डकवीड डकवीड ऐड कर देता हूँ, एंड फिर आप लोग को इस टैंक पे आगे की अपडेट देता हूँ।
सो, यहाँ पर देखो, इस जगह पर देखो सिर्फ हाइड्रिला ही मोस्टली बचे हुए हैं इसमें। ये देखो कितने सारे हाइड्रिला एंड देखो सारे के सारे ग्रीन है। एंड इस वाले टैंक में जब मैंने आज चेक किया तो सिर्फ यही एक प्लांट बचा था एंड बाकी सारे के सारे मुझे कोई भी मतलब ग्रीन नहीं दिख रहे थे। एंड देखो मैंने कितने सारे तो फेंक दिए उधर, सारे के सारे ये सब सड़ गए थे, तो ये सब फेंक दिए एंड हाइड्रिला ही बस मस्त चल रहा है।
सो यार फाइनली यहाँ का काम तो पूरा हो चुका है एंड मैंने वाटर भी देखो ऐड कर दिया है, ऊपर तक पूरा फिल कर दिया है। एंड आप में से बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे थे कि WINTERS में क्या स्पेशल केयर करनी पड़ती है FISHES की। तो देखो मैंने तो यार कोई हीटर नहीं लगाया है, मैं आप लोग को सीधा दिखा दूँ, कोई भी हीटर आप लोग को नहीं दिखाई पड़ रहा होगा आसपास, ना ही कोई वायर ना कुछ। मैंने इसमें कोई हीटर नहीं लगाया एंड तब भी मेरी सारी की सारी FISHES एकदम अलाइव हैं। एंड देखो बढ़िया से नीचे घूम रही है। सो यार हीटर ना लगाकर आप अपनी FISHES को कैसे बचा सकते हो, इसके पीछे दो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अगर आप लोग वो फॉलो करोगे तो आप लोग भी अपने FISHES को बिना हीटर की ठंडियों में बचा पाओगे। तो सबसे पहले तो आप लोग देख लो कि मैंने कोई भी हीटर नहीं लगाया आसपास, कहीं भी कोई वायर आप लोग को दिखाई नहीं पड़ रहा होगा, कोई मैंने हीटर नहीं लगाया यहाँ इस वाले पॉन्ड में। एंड मेरी FISHES तब भी बिल्कुल अलाइव हैं, एक भी FISHES मेरी डेथ नहीं हुई, चाहे वो एंजल्स हो, चाहे वो डैनियोस हो, चाहे वो वाइल्ड वाली बार्ब्स हो, चाहे वो वाइल्ड वाली डैनियोस हो। एंड इसमें एक मॉली फिश भी पड़ी हुई है एंड वो भी बिल्कुल अलाइव है। एंड इसका रीज़न बस यही है कि दो पॉइंट्स आप लोग को फॉलो करने हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। सो यार पहला पॉइंट तो यही है कि आप लोग को जो वाटर फिलअप करना अपने आउटडोर पॉन्ड का या टैंक का, वो एकदम टिप तक करना है, ऊपर तक। ये देखो मैंने एकदम ऊपर तक भरा है एंड अभी मैं थोड़ा सा सोच रहा हूँ और भर दूँ जहाँ पर वो वाइट वाला मार्क है वहाँ तक। मतलब इतना ऊपर तक भरना है कि बस आपकी FISHES जंप ना करे बाहर, वहाँ तक भरिए। उससे क्या होगा कि एक्चुअल में होता क्या है कि जो आ, बाहर वाले नेचुरल लेक्स और नदियाँ तालाब होते हैं, जो बाहर वाले होते हैं नेचुरल, तो उनमें क्या होता है जो FISHES होती हैं वाइल्ड वाली, वो क्या होती है ठंडियों के मौसम में पानी के नीचे वाले सरफेस में रहती है ज़्यादातर।
जैसे मेरी अभी FISHES आप लोग को दिखाई पड़ रही है, कोई भी FISHES ऊपर नहीं आ रही, सब नीचे के पोर्शन में, क्योंकि नीचे का जो पानी होता है वो ठंडियों में गर्म रहता है, लेकिन जो ऊपर का सरफेस का पानी होता है सिर्फ वो ठंडा रहता है, क्योंकि जो हवाएँ होती हैं चलती हैं ठंडी ठंडी, वो सिर्फ ऊपर वाले पोर्शन को ही ठंडा कर पाती, नीचे वाला पोर्शन गर्म रहता है। एंड इसीलिए ठंडियों के मौसम में जो FISHES है वो नीचे वाले पोर्शन पे चली जाती है। इसीलिए आप लोग जितना हो सके अपने जो टैंक है या जो भी पॉन्ड आप लोग ने आउटडोर में रखा हुआ है एंड आप लोग चाहते हैं बिना हीटर के अपनी FISHES को सर्वाइव कराना, तो आप लोग उसमें जो पानी है वो ऊपर तक भरिए, ताकि जो नीचे वाला पोर्शन हो वो गर्म रहे एंड ऊपर वाला पोर्शन ही सिर्फ ठंडा हो एंड FISHES आपकी नीचे जाके अपने आप को बचा सके इन ठंडी ठंडी हवाओं से।
तो यार ये तो था पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि आप लोग अपने वो जो पॉन्ड है जो भी आप लोग ने आउटडोर में रखा है उसको आप किसी भी ऐसी चीज़ से, जैसे मैंने ये कूलर का ऊपर वाला पोर्शन लिया है, इससे ढक के रखो ऑल द टाइम. मतलब जब धूप आ, आ रही हो तब आप लोग खोल सकते हो, ताकि पानी को, FISHES को थोड़ी सी धूप मिले एंड आप लोग के जो भी लाइव प्लांट्स हो उनको धूप मिले। एंड बाकी टाइम आप लोग ऐसे किसी चीज़ से इसको ढक के रखो ताकि जो ठंडी ठंडी हवाएं हों वो उस पर पड़े ही ना, तो उससे भी आप लोग की FISHES को राहत मिलेगी, आ, सेफ़ रहेंगी वो एंड आप लोग का जो टैंक का पानी है वो ठंडा नहीं होगा। एंड यार बाकी मैं इसको आप लोग अभी तो देख लो, मैंने इसको आज ही साफ़ किया है, मेरी तबीयत ही अभी अभी जल्दी में सही हुई है, तो अभी तो इसमें ऐसे ही कुछ रहने वाला है, बट मैंने इसके लिए कुछ नए प्लांट्स ऑर्डर किए हैं, उसका वीडियो भी जल्दी आएगा। तो हम लोग इसको वापस से रीस्केप करेंगे, इसमें कुछ नए प्लांट्स ऐड करेंगे एंड ये और अच्छा दिखने लगेगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल कुछ ऐसा ही। एंड देखो मैंने ये सब चीज़ें जो इसमें पड़ी हुई थी, वाटर लिली भी देखो हमारी पूरी मर गई, कुछ नहीं बचा इसमें, तो ये भी मैंने निकाल दिया। एंड ये हाइडिंग प्लेस के लिए मैंने डाला था जब इसमें मॉलीज थी ढेर सारी, तो अब तो मॉलीज एक, मॉली एक ही बची, तो वो ब्रीडिंग तो करेगी नहीं अकेले। वो मैं जल्दी इसमें कुछ नई FISHES भी लाने की सोच रहा हूँ, तो वो भी मैं जल्दी लाऊंगा, सब कुछ आप लोग को अपडेट मिलेगा। तो मैंने इसको भी निकाल दिया। एंड डकवीड भी देखो मैंने बहुत सारी इसमें कर ली है, क्योंकि डकवीड पूरा ऊपर तक ढक लेती है इसको, तो अंदर वाले प्लांट्स को धूप नहीं मिल पाती, तो इतनी डकवीड काफ़ी रहेगी। एंड ये देखना वापस से बहुत जल्दी मल्टीप्लाई करेगा। अभी मैं थोड़ी सी और भी डालूंगा इसमें, इतनी नहीं रहेगी।
सो इसके बाद में चलते हैं हमारे इस वाले टैंक पर, जिसमें मैंने ये वाला मटका ऐड कर दिया था, जिसमें हाइड्रीला और पॉन्डवीड लगे हुए हैं। यार इसका पानी तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा है। एंड इसमें मैंने आप लोग को बताया था मेरे पोलर पैरेट्स हैं, वो देखो वो एक रही फीमेल। एंड इसमें देखो पोलर पैरेट के बेबीज़ भी अभी भी हैं, वो देखो अभी ज़िंदा हैं बेबीज़। एंड अभी मैंने इनको सेपरेट नहीं किया इनके पेरेंट्स से। वो देखो फीमेल एंड मेल भी इधर ही कहीं होगा आसपास।
मैं आप लोग को साइड से दिखाता हूँ, इसमें बहुत सारी एल्गी लग गई है। ये देखो बेबीज़ घूम रहे हैं, देख रहे हो, वो देखो मेल आ गया। सो ये वाला मेल है एंड ये फीमेल है। वैसे पोलर पैरट्स काफ़ी हार्डी FISHES होती है तो वो हीटर के बिना सर्वाइव कर सकती है, आ, लेकिन मैं आप लोग को सजेस्ट नहीं करूँगा, आप लोग रिस्क मत लो कि पता चला आप लोग की पोलर पैरट्स ही मेरी वजह से मर जाए। बट मुझे स्पेशली इसमें इसलिए हीटर ऐड करना पड़ेगा क्योंकि पोलर पैरट तो सर्वाइव कर जाएंगी, लेकिन इनके जो बेबीज़ हैं वो शायद ना कर पाएँ। एंड देखो इतने बड़े बड़े हो चुके हैं ये, तो मैं इस टाइम बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहता। तो इस वाले टैंक के लिए मुझे हीटर लाना पड़ेगा क्योंकि इसमें बेबीज़ हैं। रुको मैं आप लोग को दिखाता हूँ ऊपर से, वो देखो छोटे छोटे दिखाई पड़ रहे हैं बेबीज़। तो इस वाले टैंक का भी मुझे ट्वेंटी या टेन परसेंट पानी चेंज करना पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा है। वो देखो छुप गए दोनों के दोनों। <laughs> दे आर वेरी क्यूट। तो इसको, इसके लिए तो मैंने अभी कुछ खास ठंडियों का जुगाड़ किया नहीं है, इसमें मुझे बस हीटर ही देना पड़ेगा। तो इसके लिए जल्दी हीटर लाएंगे, तो इसको अभी छोड़ते हैं, बंद कर देते हैं इसकी लिड भी।
तो यार यहाँ का तो पूरा अपडेट मैंने आप लोग को दे दिया है, हमारे वो वाले टैंक का भी एंड इस वाले पॉन्ड का भी। अब चल के मैं आप लोग को अंदर वाले टैंक्स पे अपडेट देता हूँ एंड बताता हूँ उसमें क्या-क्या चेंजेस आए इतने दिनों में एंड उन पर मैंने क्या ठंडियों का जुगाड़ करने का सोचा है।
सो ये रहा हमारा फीमेल बेटा सरोरिटी टैंक, जिसको मैंने अभी कुछ टाइम पहले ही सेटअप किया है। एंड इसकी हालत आप लोग देख लो, इसमें जितनी भी मैंने लकड़ियाँ लकड़ू लकड़ियाँ एक्चुअली डाली हुई थी वो सब थोड़ी थोड़ी फंगी छोड़ रही है, मतलब उनमें फंगी लग रही है हल्की हल्की सी। ये बड़ी वाली में तो काफ़ी ज़्यादा लग गई है, तो मुझे इसको पूरा निकाल कर एक बार मैंने अच्छे से वॉश किया तो आप लोग को दिखाई नहीं पड़ रही होंगी। एंड बाकी में हमारी चारों बच्चियाँ काफ़ी अच्छे से इसमें रह रही हैं, बस इन्होंने थोड़े से एक दूसरे के फिन निप किए हैं, बट अब ये फ्रेंड्स बन चुकी हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। एंड बाकी में जो मैंने हाइड्रीला डाला था वो भी बिल्कुल सही चल रहा है। आ, इस टैंक में मैंने, इसमें भी मैंने हीटर डाला हुआ है तो कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। एंड बेटास जो होती हैं वो बिना एयर पंप के सर्वाइव कर सकती है, इसलिए मैंने एयर पंप डालने की कुछ खास ज़रूरत समझी नहीं। बट क्योंकि इस टैंक में कोई भी फ़िल्टर या एयर पंप नहीं मैंने लगाया है, इस वजह से जो उसकी टॉप लेयर है वो थोड़ी सी गंदी हो जाती है, तो मैं उसको साफ़ कर देता हूँ टेन परसेंट वीकली।
एंड बाकी मैं एक और चीज़ आप लोग कमाल की दिखाता हूँ, ये देखो ऊपर से जो हम लोग ने मनी प्लांट यानी पोथोस प्लांट जो ऐड किया था वो देखो कितने अच्छे से चल रहा है एकदम लाइट के सामने। एंड इसकी पत्तियाँ भी एकदम ग्रीन ग्रीन सी हो रखी हैं। एंड मैं आप लोग को नीचे से दिखाता हूँ इनकी जो रूट्स हैं वो देखो कितनी बड़ी बड़ी सी हो गई है एंड वो नीचे आना शुरू हो गई है। एंड वो जैसे ही पूरी नीचे आ जाएंगी ना तो इसको एकदम ब्लैक वाटर टैंक को हमारे बहुत अच्छा लुक देंगी, एकदम नेचुरल रीस्केप लगेगा। तो काफ़ी अच्छी बात है। एंड ये टैंक भी काफ़ी अच्छे से चल रहा है अभी, बस इसका मैं वीकली टेन से ट्वेंटी परसेंट पानी चेंज कर देता हूँ, वो भी सरफेस का मेनली, क्योंकि उस पर धूल धक्कड़ जम जाती है क्योंकि इसमें कोई एयर पंप या फिल्टर नहीं लगा है। बाकी मैं इसमें कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, मैंने बस हीटर लगा के रखा हुआ है। एंड हमारी चारों बच्चियाँ बहुत अच्छे से चल रही हैं। एंड हाँ, मैं इसमें सोच रहा हूँ इस वाले टैंक में कुछ जो हमारी पीछे वाले पॉन्ड में वाइल्ड बार्ब्स पड़ी हुई है वो डालने की, तो वो ब्लैक वाटर टैंक में बहुत ही अच्छा लुक देंगी। तो बताना कैसा आइडिया है।
सो यार इसके बाद में थोड़ी सी बात कर लेते हैं हमारे इस वाले टैंक पे, जो कि है हमारा गप्पी फ़िश का टैंक, जिसमें हमारी बहुत सारी क्यूट क्यूट सी गप्पीज़ पड़ी हुई हैं। एंड ये सारी मिक्स्ड वैरायटीज़ की गप्पीज़ हैं, आप में से जो पुराने सब्सक्राइबर्स होंगे उनको पता होगा। तो इस पर अगर मैं अपडेट की बात करूं तो इसमें बहुत सारे मेरे को गप्पी के फ्राइज़ देखने को मिले, बहुत सारे छोटे छोटे से फ्राइज़ हैं इसमें, भरे पड़े हैं मतलब। एंड वो इन प्लांट्स की वजह से ही छुप छुप के अपने आप को बड़ा कर लेते हैं। एंड मैं निकालता भी नहीं हूँ क्योंकि यार उनको अगर मैं निकालूंगा तो उनको फिर एक अलग स्पेस देनी पड़ेगी मुझे, एंड जो, अ, फिर हीटर भी एक अलग देना पड़ेगा, इसीलिए मैं निकालता भी नहीं। अभी जितने हैं वो इसी में बड़े हो रहे हैं। एंड क्योंकि जो हमारे बड़े वाले भी गप्पीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, वो भी अभी फ्राइज़ ही हैं, इसलिए यहाँ पर देखो कितने सारे हैं, इसलिए मैं निकालता नहीं उनको। एंड वो उन्हीं के साथ बहुत अच्छे से हैं। एंड बाकी में प्लांट्स भी इसमें बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं, देख सकते हो आप लोग। कबोम्बा मैंने लगाया था, बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। एंड बाकी में ये देखो कितनी जल, जल्दी बढ़ गया। जो हमारी मॉस थी, जावा मॉस, ये मैंने इस पत्थर पे लगाई थी एक छोटी सी जगह पर, एंड अब देखो कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है। एंड बाकी मैं पूरा देखो इसमें हाइड्रिला ही हाइड्रिला फैला हुआ है, जिधर भी आप लोग देखोगे पूरा हाइड्रिला है। बट मैं इस टैंक पर आप लोग को एक अपडेट देने वाला हूँ, मतलब इस टैंक को वापस से रीस्केप करने वाला हूँ। इसका पूरा सबस्ट्रेट ये वाला मैं हटा दूंगा, ये जो ग्रास वाला लगा है। एंड प्लांट्स भी मैं एकदम नए यूज़ करने वाला हूँ।
मतलब कि मतलब कि मैंने इस वाले टैंक के लिए भी कुछ नए प्लांट्स ऑर्डर किए हैं, कुछ मस्त मस्त से प्लांट्स, तो वो भी आप लोग को जल्दी देखने को मिलने वाले हैं, तो स्टे ट्यून फॉर that.
अगर इस टैंक की मैं बात करूँ तो इसमें मैंने हीटर लगा के रखा हुआ है इस वाले टैंक में भी, बट बात इतनी है कि इस वाले टैंक पे जो मैंने हीटर लगा के रखा हुआ है उसमें एक प्रॉब्लम है
कि हीटर तो मैंने लगा दिया वो ठीक है, लेकिन मुझे हीटर के साथ साथ एयर पंप भी लगा के रखना चाहिए था, जो कि मेरा इस टाइम ख़राब पड़ा हुआ है एंड मैं अभी जा नहीं पा रहा हूँ किसी वजह से एक्वेरियम शॉप, बट मुझे बहुत अर्जेंटली मैं उसको लाना पड़ेगा। क्योंकि होता क्या है, किसी भी टैंक में अगर आप हीटर लगाते हो तो हीटर अगर आप रेगुलरली चला रहे हो तो उससे क्या होता है कि जो पानी है हमारा उस टैंक का, उस टैंक के पानी में जो ऑक्सीजन की लेवल होता है, ऑक्सीजन की मात्रा होती है, वो हीटर चलाने की वजह से कम हो जाती है, क्योंकि हीटर पानी को गर्म करता है एंड उससे ऑक्सीजन घटती है। इसलिए मुझे एयर पंप इसमें लगाना चाहिए एंड आप लोग भी लगाना, अगर आप लोग ने हीटर लगा के रखा हुआ है तो एयर पंप या फ़िल्टर ज़रूर लगाना, जिससे कि ऑक्सीजन की अमाउंट बढ़े पानी में एंड फिशेस को क्या है दिक्कत ना हो। क्योंकि ऐसे क्या होता है, फिशेस जो है वो सरफेस पे ही घूमती हैं ज़्यादातर टाइम। आप लोग ने अगर नोटिस किया हो, अगर आप लोग सिर्फ हीटर लगा के रखोगे टैंक में तो आपकी जो फिशेस है वो सिर्फ सरफेस पे घूमेंगी। ये देखो जैसे मेरी फिशेस ऊपर के साइड घूम रही हैं, ऐसे ही घूमेंगी एंड वो नीचे आएंगी ही नहीं, क्योंकि उन्हें ऑक्सीजन मिल नहीं रहा है। तो मुझे एयर पंप जल्द से जल्द जाके लाना पड़ेगा, तो मैं जल्दी ही लाऊंगा। एंड बाकी मैं इस टैंक में कुछ भी करना नहीं है, बहुत अच्छे से ये टैंक चल रहा है। बस मैं इस टैंक के लिए कुछ नए प्लांट्स लाने की सोच रहा हूँ, इसको रीस्केप करने की। एंड बाकी जो मेरा ये हीटर है इसको मैं ज़्यादातर दिन में ही चलाता हूँ, रात में नहीं चलाता हूँ। एंड बाकी ये ऑटो कट होते जितने भी हीटर्स आते हैं, जैसे इनको लगता है कि पानी सफिशिएंटली गर्म हो चुका है फिशेस के लिए, तो ये अपने आप बंद हो जाते हैं। इनकी लाइट आप लोगों ने नोटिस करी होगी, अपने आप बंद हो जाती है। एंड जैसे ही पानी वापस ठंडा होता है ये वापस शुरू हो जाता है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। एंड इस टैंक के बाद लास्ट में बात कर लेते हैं कि मैंने अपनी बेटास को कैसे ठंडियों से बचा के रखा है। तो यार उसके लिए तो मेरे पास कोई सेटअप नहीं था, तो मैंने इस बाल्टी में ही रखा हुआ है, बट कैसे रखा है ये आप लोग देखो। एंड आप लोग भी ऐसे करके बचा सकते हो इस ठंडी से आप अपनी बेटास को या कोई भी फ़िश है। अब देखो बेटास को साथ में तो रख नहीं सकते, आप लोग को ही पता होगा कि दो तीन बेटास को साथ में रखा नहीं जा सकता। तो मैंने देखो क्या जुगाड़ किया है, मैंने इस बाल्टी के अंदर बॉटल्स रखी है। एंड हमारी जो देखो ग्रीन एलियन है वो इस बाल्टी में घूम रही है बाहर वाले एरिया में। एंड बाकी मैंने दो बॉटल्स रखी हैं इस बाल्टी में। देखो इस बॉटल में है हमारी इम्बेलिस बेटा की मेल, ये देखो काफ़ी अच्छे से ये है। एंड इस वाली में है इम्बेलिस बेटा की फ़ीमेल। मैं चाहूँ तो इसमें एक एक बॉटल और आ जाएगी, लेकिन मैं वो नहीं करूँगा, इसमें बहुत कंजस्टेड हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने एक ही हीटर में मैंने तीन बेटास को आ, सेव करके रखा हुआ है, देख सकते हो आप लोग। इसमें देखो इम्बेलिस की मेल, ये देखो सामने आप लोग को दिख रहा होगा। एंड ये एलियन का हमारा मेल। एंड देखो मैंने वहीं पर हीटर लगा के रखा हुआ है। एंड ये हीटर नॉर्मल पचास वाट वाला हीटर है। एंड देखो कितने अच्छे से अब मैंने तीन बेटास को एक ही बाल्टी में करके रखा हुआ है। तो आप लोग भी ऐसे कर सकते हो अपनी कोई भी FISHES को। वैसे बेटाज ही ऐसी होती हैं जो एक साथ नहीं रह सकती, इसीलिए उनके लिए ये सेटअप मेनली है। नहीं तो आप ऐसे किसी भी FISHES को रख सकते हो हीटर लगा के बाल्टी में, क्योंकि मेरे पास इनको रखने के लिए अभी कोई टैंक नहीं था, इसलिए मुझे ऐसे रखना पड़ रहा है। बट ये काफ़ी अच्छे से इसमें है एंड ठंडी भर मुझे इन्हें ऐसे ही बचा के रखना पड़ेगा। एंड इस सेटअप को मैं बताऊँ, मुझे अर्जेंटली में बनाना पड़ा क्योंकि हमारी जो ग्रीन एलियन की फ़ीमेल थी यार उसकी डेथ हो गई। पता नहीं ऐसा क्यों हुआ, आप लोग को पता होगा कि मैंने उनको आ, हमारी फीमेल बेटा सरोरिटी टैंक में उसको डाला था एंड बाद में उन लोगों ने उसको काफ़ी हार्म पहुंचाई थी। मैंने आप लोग को बताया था काफ़ी चोट पहुंचाई थी, तो मैंने उसको निकालने निकाल के ट्रीटमेंट के लिए रख दिया था। लेकिन यार मैं उसको हीटर देना भूल गया, जिस वजह से शायद ठंडी से भी उसकी डेथ हो गई। मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है इस बारे में। तो यार हम लोग अब एलियन बेटा की तो ब्रीडिंग करा नहीं पाएंगे, बट मैंने सोचा एटलीस्ट इम्बेलिस को मैं बचा लूँ ताकि जैसे ही गर्मी आएगी तो इम्बेलिस बेटा तब तक हमारी थोड़ी बड़ी भी हो जाएगी एंड उसकी हम लोग ब्रीडिंग करा पाएंगे। तो यार ऐसे ही कुछ है।
सो गाइस, इस वाले वीडियो के लिए बस इतना ही एंड वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो रहा था, तो इस वाले वीडियो के लिए बस इतना ही। एंड मैं मिलता हूँ आप लोग को aqua world के एक और नए खूबसूरत से एपिसोड में। तब तक के लिए बाय बाय।